हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन में wifi कनेक्ट करते हैं और आपको ये बार बार सेव्ड वाला प्रॉब्लम आता है, आप इसमें कितना बार भी पासवर्ड डालते हैं उसके बाद भी ये कनेक्ट नहीं होता है, बस ऐसे ही सेव्ड ही लिखा रहता है। तो आज हम आपको इसे कैसे कनेक्ट करना है वो सिखाएंगे। इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले तो हम लोगों को साइड में ये जो तीर वाला निशान दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ पे आपको नीचे दिखेगा फॉरगेट नेटवर्क का ऑप्शन आएगा, इस पर हम लोग फॉरगेट नेटवर्क करेंगे और ओके कर देंगे। ये नेटवर्क फॉरगेट हो गया। अगर आपको यहाँ से नहीं आ रहा है तो आप एडिशनल सेटिंग में भी जाके और यहाँ से मैनेज सेव्ड नेटवर्क लिखा हुआ है जो है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका सारा जितना भी wifi कनेक्ट होगा यहाँ पे दिखेगा, वहाँ से आप फॉरगेट नेटवर्क कर सकते हैं। तो अभी चलिए हम लोग फिर से इस पर ट्राई करते हैं ये कनेक्ट होता है या नहीं होता है। इस पर हम लोग पासवर्ड डालेंगे, अब कनेक्ट करेंगे। देखिए फिर से ये सेव्ड लिख दिया। तो इसे ठीक करने के लिए आइए पहले जानते हैं कि ऐसे ये कनेक्ट क्यों नहीं होता है। YouTube पे बहुत सारे वीडियो डाला हुआ है जिसमें बहुत सारे लोग बताते हैं कि यहाँ से नेटवर्क को फॉरगेट करके फिर से आप कनेक्ट कीजिए या wifi के सेटिंग को रीसेट कर दीजिए। तो आप ये दोनों ट्राई कर सकते हैं, फिर इसके wifi के सेटिंग को रीसेट करके और यहाँ से इसको फॉरगेट करके फिर से, फिर से पासवर्ड डाल के। कुछ सिचुएशन में वैसे भी हो जाता है, लेकिन कुछ कुछ सिचुएशन में ऐसे भी कनेक्ट नहीं हो रहा है, सेव्ड वाला ही ऑप्शन आ रहा है। तो इसको कैसे कनेक्ट करेंगे आइए जानते हैं। इसे कनेक्ट करने में जो प्रॉब्लम आ रही है इसमें बेसिकली आपके फ़ोन की कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें इसलिए नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं क्योंकि आप जिस hotspot का आप wifi यूज कर रहे हैं उसका सेटिंग अलग कुछ किया हुआ है, तो उसके सेटिंग में आपको चेंज करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप कनेक्ट कर पाइएगा। आपको आइए आपको लाइव दिखाते हैं इस वाले फ़ोन का सेटिंग चेंज करके, और इसमें सेटिंग चेंज करने के बाद देखिएगा इसी में वही सेम नेटवर्क कनेक्ट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम लोग इसका hotspot को का सेटिंग को खोल लेते हैं। इसके बाद पोर्टेबल hotspot में जाएंगे। अब इसमें देखिए, इसमें आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये आपको दिख रहा है ना, security W P A three personal device identification default select A P brand five G band और हाइड इट्स S S I D. तो इसमें आपको बस ये दो चीज़ ही चे-, चेक करना है। ये जो आपका सेट किया हुआ है सिक्योरिटी, सिक्योरिटी में आपको डब्ल बहुत सारे जो पुराने फ़ोन हैं जो डब्ल्यू पी ए थ्री सपोर्ट नहीं करते हैं, तो आपको डब्ल्यू पी ए टू कर देना है, तो आपका कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए डब्ल्यू पी ए टू करके हम लोग इसको ये करते हैं और अब इसका आइए इसको बंद करके wifi को फिर से इसको ऑन करते हैं। अब इसमें फिर से हम लोग पासवर्ड डालेंगे। देखिए आपके सामने ये कनेक्ट हो चुका है। अगर आपके डिवाइस में ऐसे भी कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आप जिस जिस डिवाइस का hotspot ऑन किए हैं उसके फिर से सेटिंग में जाके ऐसे ही और यहाँ पे सेलेक्ट एपी बैंड जो लिखा हुआ है, यहाँ पे फाइव गीगा हर्ट्ज जो है ये फाइव जी के लिए होता है, तो आप इसको टू पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज कर लीजिए। टू पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज सभी पुराने डिवाइस में भी सपोर्ट करता है, लेकिन फाइव गीगा हर्ट्ज कुछ ही डिवाइस में सपोर्ट करता है। तो अगर आप फाइव गीगा हर्ट्ज पे सेव करके रखे हैं और डब्ल्यू पी ए थ्री करके रखे हैं और उसके बाद आप hotspot खोलते हैं तो बहुत सारे फ़ोन में ये सपोर्ट नहीं करता है। तो आप अपने hotspot, जिस फ़ोन से hotspot खोल रहे हैं उसका डब्ल्यू पी ए टू और two point four gigahertz A P band को कर लीजिए और सिक्योरिटी को डब्ल्यू पी ए टू प्लस कर लीजिए। उसके बाद आप सेव कीजिए और उसके बाद आप किसी भी फ़ोन में कनेक्ट कर कीजिएगा, आराम से वो कनेक्ट होगा। आई होप आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो आप इस चैनल को Subscribe करके Comment में बताइए कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को Like करके इस चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा।